हेलो गाईस, बुड़िव्निंग, मैं आप सेड मिल चुकी हूँ साम में, ये देखे, मेरे घर में अचकाम लगा हुआ है, ये देखे, घर की हालत क्या हो चुकी है, मैं आपको सोफा वेकरा सब बाहर रखा हुआ है, दिखाते हूँ, ये देखे, घर में पेंट का काम चल रह और विए कलर गया है कि सारा समान एड्जेस्ट किया बहुत ही पूरे दिन लग गया इन सब कामों में अभी एक हॉल है कम्प्लीट हो चुका है अब इसमें डिजाइन बनेगा यह देखिए पेंट वगड़ा रखा हुआ है अंकल जी है और यह बच्चो का रूम पूरा समान बिल्कुल इधर उदर सिप्ट कोना बहुत ही मुस्किल हो जाता है यह देखिए बच्चो का रूम पेंट हो चुगा है अब भाईया जी के लिए समोसा आया है अब भाईया जी से सर्व करेंगे कर लीजे आप अपने ले लीजे ना पहले आप लोग खा लीजे देखते हैं अभी और होगत में दिखाती हूं यह देखिए भाईया लोग नास्ता कर रहा है समोसे की साम का टाइम हो चुक है अब कुछ समोसे बच्चे हैं तो मैं बच्चो को दे रेती हूं देखिए पूरा फैला हुआ है पेंटे विए बच्चों से डिजाइन बना रहे है दिवाल में एक दिवाल यह वाइट वाली इसमें टेप के डिजाइन की को बनेंगे कि कैसे बनाया जाता है इसको टेप चिपका चिपका के और कलर करेंगे बाकी तो कलर हो गया है बाकी तो कलर हो गया है यहां लगए है यह दर ओपर चड़े है यह देखिए जो टेप से डिजाइन बना है उस पर अब कलरिंग का काम सुरू हो गया है यह कैसा आता है कि फर्स टाइम टेप से बनाया डिजाइन बन रहा है अभी तक मैंने वाल पेपर यह सब लगाया था तो वाल पेपर को निकाल के पूरा और यह नया टाइप से बन रहा है इसमें पूरे टेप के डिजाइन है और इसमें अब कलर हो रहा है कर दो कर दो हुआ है यह मेहन दी कलर है और बीच में टेप की डिजाइन है और बाकी तीन दीवाल इस मेहन दी कलर से और बाकी यहाँ परपल कलर से पूर की लाइट क्यों इसे नहीं देगें आपको पिंक लग रही होगी मगर यह पिंक नहीं है परपल है यह देखिए पूरी दिवाल यह दिवाल पूरी में दी कलर की होगी अब इसे देखिए यहाँ से ढुलि के तर बहल है नहीं देखिए यहाँ से यह वाइट वाला किया हो रहा है यह विद दमातर अब अब मम उना हमते हैं हाँ कि अभूप दोभ किवसा हुआरा है विर शुल आयो है तो सकह से हम हो दो आपन का ज़से इसा डिजाइन बन रहा है इसा डिजाइन बन रहा है यह देखिए पूरी तरह से डिजाइन बनके रेडी हो चुका आप लोग बताइए कोमेंट में कैसा है यह डिजाइन वाइट और मेंदी कलर का उधर सिंपल दिवाल है अगर यह दिवाल है फंटास्टिक बना है बलकुल